आरएएस exam का syllabus होता है बहुत वास्ट।
नमस्कार दोस्तों, मैं Vikash Bhaskar आप सभी का स्वागत करता हूं India's largest learning platform Unacademy let's crack it पर। जितने भी साथी जुड़ चुके हैं वो एक बार वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। टीनू आनंद जी बहुत बहुत स्वागत है, अरुण जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, सिद्धांत सिंह जी बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। जो भी साथी जुड़ चुके हैं वो एक बार वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही थम्स अप करके बताइए कि आवाज़ मेरी सही आ रही है या नहीं आ रही है। जितने भी साथी जुड़ चुके हैं वो एक बार थम्स अप करके बताइएगा कि आवाज़ सही आ रही है या नहीं आ रही है, ताकि आज के live session की शुरुआत कर सकें। चलिए शुरुआत करते हैं। मैं Vikash Bhaskar पुनः स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े learning platform Unacademy let's crack it पर। साथियों, इस इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग प्लेटफॉर्म पर मैं आप लोगों को बैंकिंग अवेयरनेस और करंट अफेयर्स से रिलेटेड पार्ट पढ़ाने के साथ साथ स्टैटिक जीके general awareness का पार्ट भी पढ़ाता हूं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैंने बीटेक किया है इलेक्ट्रिकल ब्रांच से। इसके अलावा टीचिंग एक्सपीरियंस की बात करूं तो आठ साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट का। इसके अलावा पिछले तीन साल से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी पढ़ाने का कार्य कर रहा हूं। स्वागत है रजनी सैनी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मनसा त्रिपाठी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आज काफी बेहतरीन session आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। session की शुरुआत करें उससे पहले Unacademy के कुछ सब्सक्रिप्शन प्लान के बारे में आपको बता देता हूं। अगर आप लोगों ने Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, जहां पर इंडिया के Top Educators, अगर आप बैंक एस्पिरेंट्स हैं तो बैंक की तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए तीस जून से जो है वो नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। Unacademy का प्लेटफॉर्म ही आप क्यों चुने, उसका रीजन है कि Unacademy आप लोगों के लिए हर महीने तीस से ज्यादा बैचेज जो है वो स्टार्ट करती है, जहां पर इंडिया के टॉप सत्तर से ज्यादा एजुकेटर जो है वो आप लोगों की तैयारी को बेहतर और आसान बनाते हैं। Unacademy का प्लेटफॉर्म ही आप क्यों चुने, क्योंकि अट्ठानवे परसेंट जो बैंक एस्पिरेंट्स हैं उनका ट्रस्ट Unacademy पर बना हुआ है, वो Unacademy के प्लेटफॉर्म से तैयारी करते हैं साथियों, जहां पर इंडिया के Top Educators जो है वो आप लोगों की तैयारी को बेहतर जो है वो बनाते हैं। खुशी मेहता जी बहुत बहुत स्वागत है आपका भी आज के इस live session में जुड़ने के लिए। इसके अलावा अगर आप एसबीआई क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं तो तीस जून से Unacademy तीस जून से नया बैच स्टार्ट कर रहा है एसबीआई क्लरिकल के लिए। इसके अलावा अगर आप आईबीपीएस, आरआरबी, पीओ, क्लर्क की प्री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो टीम एवीपी 30 जून से जो है वो नया बैच स्टार्ट कर रही है, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा रणविजय बैच सीईटी 2021 30 जून से जो है वो ये भी शुरू हो रहा है। खुशी मेहता जी गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। इसके अलावा स्ट्रॉन्ग लाइनअप बैच जो है वो टारगेट एसबीआई पीओ और आईबीपीएस पीओ 2021 के लिए स्टार्ट हो रहा है 30 जून से, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। Foundation batch for all SBI exam के लिए 30 जून से स्ट्रॉन्ग लाइनअप बैच जो है वो शुरू हो रहा है, इसको ज्वाइन कर सकते हो। जितने भी साथी जुड़ चुके हैं वो एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा भाई, ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट तक जो है वो आज का ये live session पहुंच सके। टारगेट 50, कम से कम 50 स्टूडेंट तक जो है वो आज ये लाइव पहुंच जाना चाहिए, सभी साथियों से मेरा अनुरोध है। इसके अलावा अगर बात करें तो स्ट्रॉन्ग लाइनअप बैच 30 जून से सिलेक्शन फॉर, सिलेक्शन बैच है आरआरबी, आईबीपीएस, एसबीआई पीओ क्लर्क 2021 के लिए। इसके अलावा Unacademy कॉम्बैक स्कॉलरशिप टेस्ट का आयोजन करती है, हर संडे को 10 बजे सुबह ये स्कॉलरशिप टेस्ट आयोजित होता है। इसमें बाईलैंग्वेज है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ये टेस्ट आयोजित किया जाता है। इसमें आप एनरोल कर सकते हो भास्कर जीरो नाइन रेफरल यूज करते हुए। चलिए अगले क्वेश्चन, अगले की बात करें तो अगले है कि प्राइस हाइक होने वाली है। बैंक एस्पिरेंट्स अगर आप हैं तो बैंक एस्पिरेंट्स के लिए जो है वो सुनहरा मौका है Unacademy के प्लेटफॉर्म से तैयारी करने के लिए। 24 महीने का एक सब्सक्रिप्शन सात हजार आठ सौ रुपए में और 12 महीने का सब्सक्रिप्शन मात्र छह हजार पांच सौ रुपए में जो है वो मिल रहा है। गौरव शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत है, आशीष जी बहुत बहुत स्वागत है। कुछ सर मैं आज अंकित दोस्त सर की क्लास ली थी, वो पुरानी क्लास। चलिए कोई बात नहीं जी। तो इसके अलावा Unacademy की सीईटी प्रिपरेशन अगर आप करते हैं तो बैंक एसएससी का कॉम्बो जो है वो Unacademy आप लोगों के लिए लेकर आया है, जिसमें 21% का ऑफ चल रहा है, जिसमें छह छह महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन एब्सोल्युटली फ्री जो है वो मिल रहा है। ऑफर वैलिड है 28 से 30 जून तक ये वैलिड है। एक साल का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में और दो साल का सब्सक्रिप्शन नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। इसमें भी आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट जो है वो साथियों मिल जाएगा। तो लिमिटेड टाइम ऑफर है, Unacademy के सब्सक्रिप्शन से आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा बैंक की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आरबीआई नाबार्ड के लिए स्पेशल कॉम्बो ऑफर जो है वो है, जिसमें 75% जो है वो सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट अभी जो है वो चल रहा है। 24 महीने का सब्सक्रिप्शन चौदह हजार दो सौ रुपए पुरानी फीस थी, अभी मात्र दस हजार तीन सौ रुपए में मिल रहा है। प्राइस हाइक जो है वो हो चुकी है, जो है वो उससे पहले आप जो है वो इनको ज्वाइन कर सकते हो। आठ हजार छह सौ रुपए में 12 महीने का सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाता है। लिमिटेड, लिमिटेड टाइम ऑफर है, इसमें भी आप भास्कर जीरो नाइन अगर मेरा रेफरल कोड यूज करते हो तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बैंक एग्जाम के subscription price will be increase, जल्द इंक्रीज होने से पहले आप अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो। 24 महीने का सब्सक्रिप्शन केवल सात हजार आठ सौ रुपए में, 12 महीने का सब्सक्रिप्शन केवल छह हजार पांच सौ रुपए में मिल रहा है। इसमें भी आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा।
इसके अलावा Unacademy के लर्निंग ऐप प्लेटफॉर्म को अगर आप डाउनलोड करते हैं तो आपको वहां पर डेली live classes मिलेंगी, लाइव टेस्ट क्विजेज मिलेंगे, स्ट्रक्चर कोर्स मिलेगा, अनलिमिटेड एक्सेस जो है वो आपको मिल जाएगा Unacademy के लर्निंग ऐप पर, जहां पर टेस्ट सीरीज भी आपको जो है वो मिल जाएंगी। तो ये कुछ Unacademy के सब्सक्रिप्शन प्लान थे, उनकी को आप ज्वाइन करके अपनी तैयारी को बेहतर जो है वो बना सकते हैं। चलिए आज के live session की मैं शुरुआत करने जा रहा हूं। बहुत बहुत स्वागत है जितने भी साथी जुड़ चुके हैं। अंशिका जी शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत है, गौरव जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, रितेश पटेल जी बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी साथी जो है वो जुड़ चुके हैं वो एक बार जो है वो अपने साथियों के साथ भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा कि क्लास जो है वो शुरू हो चुकी है साथियों। चलिए चलिए बहुत बहुत स्वागत है सभी का। तो आज के live session की मैं शुरुआत करने जा रहा हूं। राजेंद्र जी गुड आफ्टरनून, बहुत बहुत स्वागत है राजेंद्र जी आपका भी। एक मोटिवेशनल कोट के साथ आज के इस live session की मैं शुरुआत करने जा रहा हूं। निरंतरता आपको जीत की ओर ले जाती है, अगर आप निरंतर रहेंगे तो निश्चित रूप से जो है वो सफल होंगे साथियों। जैसा कि आप सभी को पता है कि आप इस session में हम general awareness में स्टैटिक्स जीके की जो है वो बात कर रहे हैं और उसमें अवार्ड की एक पुरस्कारों की श्रृंखला मैंने आप लोगों की जो है वो शुरुआत की। उसमें हमने पहले दिन भारत रत्न के पुरस्कार के बारे में पढ़ा, कल हमने नोबेल पुरस्कार के बारे में पढ़ा, आज और एक और पुरस्कारों की श्रृंखला जो है वो हम आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, जिसमें आज के इस session में हम लोग बात करेंगे राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की। कौन से पुरस्कारों की बात करेंगे साथियों? राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की, कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों का महत्व है जो है वो क्या है भारत में, इनकी शुरुआत कब हुई, कौन कौन से राष्ट्रीय खेल पुरस्कार जो है वो भारत में दिए जाते हैं, इन सभी पहलुओं को समझने की कोशिश आज के इस session में करने वाले। चलिए शुरुआत करते हैं। देखो, भारत में कई तरह के स्पोर्ट्स में पुरस्कार जो है वो दिए जाते हैं, अवार्ड जो है वो दिए जाते हैं। आप लोगों ने नाम सुना होगा, अर्जुन पुरस्कार जो है वो दिया जाता है खेल जगत में। इसके अलावा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। इसके अलावा द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। इनके अलावा द्रोणाचार्य पुरस्कार के अलावा मेजर ध्यानचंद पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। तो ये कई तरह के पुरस्कार जो है वो भारतीय भारत में स्पोर्ट्स में दिए जाने वाले पुरस्कार हैं। इन सभी पुरस्कारों को आज जो है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। सोनू चौधरी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका भी आज के session से जुड़ने के लिए। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले पुरस्कार से, और पहला पुरस्कार है साथियों अर्जुन पुरस्कार। देखो, अर्जुन पुरस्कार सबसे पहले हमने इसलिए बात की क्योंकि अर्जुन पुरस्कार भारतीय खेल रत्न पुरस्कारों में सबसे पुराना पुरस्कार है। पहला पॉइंट नोट कर लेना, सबसे पुराना पुरस्कार है अर्जुन पुरस्कार भारतीय खेल पुरस्कारों में। इन पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? 1961 में यह पुरस्कार जो है वो शुरू किए गए थे। जो अर्जुन पुरस्कार है साथियों वो कब शुरू किए गए थे? 1961 में इन पुरस्कारों की शुरुआत जो है वो की गई थी। अर्जुन पुरस्कार विभिन्न खेलों के क्षेत्र में लगातार चार वर्ष तक उत्कृष्ट प्रदर्शन करने पर खिलाड़ियों को जो है वो दिया जाता है साथियों। यानी अर्जुन पुरस्कार भारतीय खेल रत्न पुरस्कारों का सबसे पुराना पुरस्कार है साथियों, जो उन्नीस में शुरू हुआ था और यह पुरस्कार लगातार चार वर्षों का जिन खिलाड़ियों का प्रदर्शन बेहतर रहा है उस प्रदर्शन के आधार पर जो है वो यह पुरस्कार दिया जाता है प्रतिवर्ष। इसके अलावा अर्जुन पुरस्कार के तहत पुरस्कृत खिलाड़ियों को पहले पांच लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो साथियों दी जाती थी, लेकिन सरकार ने 2020 में इस राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया, पंद्रह लाख रुपए जो है वो कर दिया। कितना रुपए कर दिया, पंद्रह लाख रुपए। अब पंद्रह लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो अर्जुन अवार्ड के अंतर्गत दी जाती है। पहले पांच लाख रुपए की इनामी राशि इन पुरस्कारों में जो है वो दी जाती थी और 2020 में सरकार ने इन्हें बढ़ाकर कितना कर दिया, पंद्रह लाख रुपए कर दिया। अर्जुन पुरस्कार प्रति वर्ष दिए जाते हैं कब, खेल दिवस पर। युवा और खेल दिवस कब मनाया जाता है? युवा और खेल दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। नोट कर लेना साथियों, उनतीस अगस्त को। कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। 2012 में सरकार ने घोषणा की कि जो मेजर ध्यानचंद हैं उन मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को उनतीस अगस्त को युवा और खेल दिवस मनाए जाने की घोषणा सरकार की तरफ से की गई थी। तो 2012 से उनतीस अगस्त को खेल दिवस जो है वो मनाया जा रहा है और इसी दिन खेल दिवस के दिन ही देश में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार जो है वो दिए जाते हैं, जिसमें सबसे पहला पुरस्कार या सबसे जो पुराना पुरस्कार है वो अर्जुन पुरस्कार है, जो उन्नीस सौ इकसठ में शुरू हुआ था और इस पुरस्कार में चार वर्षों तक खिलाड़ियों के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के आधार पर यह पुरस्कार दिया जाता है। इसमें इनाम स्वरूप पंद्रह लाख रुपए की इनामी राशि साथियों मिलती है। राष्ट्रपति के द्वारा यह पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। पहले कितनी राशि मिलती थी? पांच लाख रुपए की राशि जो है वो दी जाती थी। चलिए, इसके बाद दूसरा महत्वपूर्ण पुरस्कार कौन सा है साथियों? दूसरा महत्वपूर्ण पुरस्कार है द्रोणाचार्य पुरस्कार। हाँ बिल्कुल नवनीत जी, सवाल पूछिए, आपका क्या सवाल है? बिल्कुल खुशी मेहता जी बहुत बहुत स्वागत है। अंशिका जी आपका भी बहुत स्वागत है। आशीष सिंगला बहुत बहुत स्वागत है। नवनीत जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जो भी साथी जुड़ चुके हैं सेशन से वो एक बार वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दूसरा महत्वपूर्ण पुरस्कार जो भारतीय खेल रत्न पुरस्कारों में दिया जाता है साथियों वो है द्रोणाचार्य पुरस्कार। द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करें तो द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल के क्षेत्र में खेल प्रशिक्षकों को यानी गुरु, जो गुरु है, जो ट्रेनर है, उन ट्रेनरों को जो है वो दिया जाता है। जो ट्रेनर बनते हैं, जो प्रशिक्षित बनते हैं, जो कोच बनते हैं, उन कोच को जो है वो ये पुरस्कार दिया जाता है, क्योंकि एक प्रशिक्षक जिन्होंने खिलाड़ियों को ऊंचाई तक पहुंचाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है, इसलिए सरकार चाहती है कि उन गुरुओं को भी पुरस्कार से सम्मानित किया जाए। और आप सभी को पता है कि गुरु द्रोणाचार्य जो है वो सबसे बड़े गुरु जो है वो माने जाते हैं। तो गुरुओं को सम्मान दिए जाने के लिए जो कोच है, जो ट्रेनर है खिलाड़ियों के, उन ट्रेनरों को भी द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। और इस पुरस्कार की शुरुआत साथियों कब हुई थी? उन्नीस सौ पिचासी में। उन्नीस सौ में जो है वो गुरु द्रोणाचार्य पुरस्कार शुरू किया गया था। विक्रम नीम का थाना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी आज के सेशन से जुड़ने के लिए। रोशन यादव, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। इसके अलावा गुरु जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है, अगर इन पुरस्कारों की भी बात करें तो इन पुरस्कारों में भी पहले पांच पांच लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो साथियों दी जाती थी। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो दो कैटेगरी में दिया जाता है साथियों, नोट कर लेना। गुरु द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो दो कैटेगरी में मिलता है। एक कैटेगरी तो है रेगुलर, नियमित कैटेगरी है, रेगुलर कैटेगरी है, यानी जिन कोच का या जिन ट्रेनर का लगातार प्रदर्शन बेहतर रह रहा है उन ट्रेनरों को जो है वो यह पुरस्कार दिया जाता है। और दूसरी कैटेगरी है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की। दूसरी कैटेगरी कौन सी है साथियों? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की कैटेगरी है दूसरी। लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी का मतलब ऐसे ट्रेनर, ऐसे कोच जिन्होंने खेल जगत में अपना अभूतपूर्व योगदान जो है वो दिया है और उसके बाद वो स्पोर्ट्स से क्या हो चुके हैं साथियों, रिटायर्ड जो है वो हो चुके हैं। तो ऐसे कोच को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। तो नोट कर लेना, गुरु द्रोणाचार्य पुरस्कार दो कैटेगरी में दिया जाता है। एक रेगुलर कैटेगरी है जिसमें जो है वो नियमित श्रेणी में पुरस्कार दिए जाते हैं और दूसरा कैटेगरी है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की, जिसके अंतर्गत ऐसे ट्रेनर को पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन जो है वो खेलों को समर्पित किया है और खेल जगत के कल्याण के लिए साथियों उन्होंने काफी बेहतरीन कार्य किया है और अब वो स्पोर्ट्स से रिटायर्ड हो चुके हैं, तो उनके इसी कार्य के लिए उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। तो रेगुलर कैटेगरी में साथियों और लाइफ टाइम कैटेगरी में पहले दोनों में ही पांच पांच लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो साथियों दी जाती थी, लेकिन सरकार ने 2020 में इन पुरस्कारों में भी जो है वो इनामी राशि को बढ़ा दिया और बढ़ाकर कितना कर दिया साथियों, रेगुलर कैटेगरी में सरकार ने राशि को बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दिया और लाइफ टाइम कैटेगरी में सरकार ने इस इनामी राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया, 15 लाख रुपए कर दिया। अर्जुन अवार्ड एक को ही देते हैं या ज्यादा को भी मिल सकता है? मिल सकता है, बिल्कुल मिल सकता है, बिल्कुल मिल सकता है राजेंद्र जी, और मिलता ही है हर बार। इसके बाद तीसरा पुरस्कार है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। कौन सा है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। खेल रत्न राजीव गांधी की अगर बात करें तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसी भी खेल में, किसी भी खेल में खिलाड़ियों के चार साल का जो प्रदर्शन है उन चार साल के प्रदर्शन के आधार पर यह पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। इस पुरस्कार की अगर बात करें तो यह पुरस्कार उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ था। कब शुरू हुआ था साथियों? उन्नीस सौ बानवे में। और तीसरा पुरस्कार था जो शुरू हुआ था विकी बुडानिया, विकी बुद्धा, सॉरी विकी बुद्धा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी आज के इस live session से जुड़ने के लिए। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के बारे में मैंने बताया कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है वो उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ था और भारत में दिए जाने वाले जो भी खेल रत्न पुरस्कार है साथियों, उन खेल रत्न पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ जो पुरस्कार है या सर्वोच्च जो पुरस्कार है वो कौन सा है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है या सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार है जो उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ था और जिसमें चार वर्ष के खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर जो है वो यह पुरस्कार दिए जाते हैं। इसके अलावा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में पहले इनाम स्वरूप साढ़े सात लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो दी जाती थी और अब इसे बढ़ाकर सरकार ने कितना कर दिया है दो हज़ार बीस में, यानी पिछले साल इस राशि को भी बढ़ाकर कितना कर दिया, पच्चीस लाख रुपए कर दिया कि जो भी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीतेगा साथियों उसे इनाम स्वरूप पच्चीस लाख रुपए की इनामी राशि दी जाएगी। और ये खेल जगत का भारत का सबसे प्रमुख या सर्वोच्च सम्मान है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। जैसे हमने सिविलियन अवार्ड की बात की थी, रतन डूडी जी बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। सेशन को लाइक और शेयर करते रहिएगा साथियों, लगातार अपने साथियों के साथ। तो मैं बता रहा था कि जैसे हमने नागरिक सम्मानों में बात की थी कि नागरिक सम्मान भारत में पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत रत्न मिलते थे, चार तरह के नागरिक सम्मान थे, उनमें सर्वश्रेष्ठ जो सम्मान था वो भारत रत्न था। उसी तरीके से खेल में भी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, अर्जुन पुरस्कार है, द्रोणाचार्य पुरस्कार है, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार है, ये अलग-अलग पुरस्कार जो है वो चलते हैं। लेकिन इन सभी पुरस्कारों में जो सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है साथियों वो कौन सा है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जो उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ था, जिसमें चार साल के खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर यह पुरस्कार सभी खेल में शामिल होने वाले खिलाड़ियों को जो है वो दिया जाता है। इसमें इनाम स्वरूप साढ़े सात लाख रुपए की इनामी राशि दी जाती थी, लेकिन साल दो हज़ार बीस में इस राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया, पच्चीस लाख रुपए कर दिया। क्लियर है इतना सभी को? क्लियर है तो एक बार थम्स अप कर दीजिएगा भाई, सभी साथी थम्स अप कर दीजिएगा जो भी लाइव है। इतना तक क्लियर है तो थम्स अप कीजिएगा। उसके बाद अगले पुरस्कार की हम बात करते हैं। अगला पुरस्कार है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार। कौन सा है? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार। अगर ध्यानचंद पुरस्कार की बात करें तो आपको ध्यान होगा भारत में स्पोर्ट्स पर्सनालिटी में अब तक की सबसे बड़ी जो हस्ती रहे हैं वो हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जो है वो रहे हैं, जिनको भारत रत्न दिए जाने की मांग भी उठी थी। हालांकि सचिन तें-, सचिन तेंदुलकर को खेल जगत में सबसे पहले यह पुरस्कार दिया गया और मेजर ध्यानचंद को नजरअंदाज किया गया। लेकिन मेजर ध्यानचंद की याद में साल 2000 में पुरस्कार जो है वो भारत में शुरू किया गया था, खेल रत्न पुरस्कार जो है वो शुरू किया गया था। विनीता पटेल जी, राजेंद्र जी, अंशिका जी, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। तो, तो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, मैंने कहा कि हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की याद में साल 2002 में एनडीए सरकार के कार्यकाल के दौरान जो है वो शुरू किया गया था। ध्यानचंद पुरस्कार खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए दिया जाता है, यानी यह भी एक पुरस्कार जो है वो साथियों किस तरीके का पुरस्कार है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की तरह है। किस तरीके का पुरस्कार है? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की तरह है ध्यानचंद पुरस्कार, कि ऐसी स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी, ऐसे खिलाड़ी जिन्होंने खेल जगत में अपना अभूतपूर्व योगदान दिया और अपने खेलते समय उन्होंने बहुत बड़ी उपलब्धियां जो है वो हासिल की, खुद का और देश का नाम उन्होंने शिखर तक पहुंचाने का कार्य किया, ऐसी स्पोर्ट्स पर्सनालिटी को प्रति वर्ष मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, जो भारत का खेल रत्न पुरस्कारों में एक महत्वपूर्ण खेल रत्न पुरस्कार है, जो साल 2002 में शुरू हुआ था। इस पुरस्कार में भी साथियों 5 लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो दी जाती थी, लेकिन साल 2020 में सरकार ने इस राशि को भी बढ़ाकर कितना कर दिया, 10 लाख रुपए कर दिया। रतन जी कह रहे हैं कि मुझे इस टॉपिक की बहुत जरूरत थी। मैं कह रहा हूं रतन जी, सारे पुरस्कारों की जितनी भी सीरीज है, पुरस्कार जितने भी है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, वो सारे क्लियर हो जाएंगे। बस आप तो क्लास को लाइक शेयर जो है वो करते रहिएगा, आपके सारे टॉपिक जो है वो क्लियर हो जाएंगे पुरस्कारों से संबंधित। क्लियर है सभी को? तो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार एक और महत्वपूर्ण पुरस्कार है साथियों। अभी रा-, जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार है वो अभी चर्चा में भी है, करंट में भी ये चर्चा में। किस लिए चर्चा में है? क्योंकि 2021 के जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार है साथियों, उन राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के लिए खिलाड़ियों को 21 जून तक आवेदन करना था। कब तक आवेदन करना था? नोट कर लेना, 21 जून 2021 राष्ट्रीय जो योग दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, उसके दिन तक सभी खिलाड़ियों को 2021 के राष्ट्रीय खेल रत्न पुरस्कारों के लिए आवेदन करना था। लेकिन सरकार ने अब इस डेट को बढ़ा दिया है और बढ़ाकर कितना कर दिया है, 28 जून 2021 तक। यानी 2021 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के लिए खिलाड़ियों को अब 28 जून 2021 तक वो आवेदन कर पाएंगे 2021 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कार। पिछले साल भी कोरोना की वजह से वर्चुअल पुरस्कारों का ही डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था, समारोह आयोजित नहीं हुआ था कोविड की वजह से, और संभवतः इस बार भी कोरोना की वजह से वर्चुअल सबमिशन जो है वो इन पुरस्कारों का किया जाए। तो खिलाड़ियों को ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि थी, यानी जो भी खिलाड़ी अलग-अलग खेलों में भाग लेते हैं उन खिलाड़ियों को इन पुरस्कारों के आवेदन के लिए पहले 21 जून 2021 तक की डेट मिली हुई थी, लेकिन अब सरकार ने इस डेट को बढ़ा दिया है। अब सभी खिलाड़ी 28 जून 2021 तक को आवेदन कर सकते हैं। चलिए जी, चलिए जी, तो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार की हमने बात कर ली कि 2002 में शुरू हुआ। भारत के हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की याद में यह पुरस्कार जो है वो शुरू किया गया था और यह पुरस्कार एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है। स्पोर्ट्स में दिए गए अभूतपूर्व योगदान के लिए और उनकी उपलब्धियों के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार में इनाम स्वरूप 5 लाख रुपए की इनामी राशि दी जाती थी, लेकिन 2020 में इसे बढ़ाकर 10 लाख कर दिया। 2021 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के लिए पहले पुरानी तिथि आवेदन करने की 21 जून 2021 थी, जिसे अब सरकार ने बढ़ाकर 28 जून 2021 साथियों कर दिया है। क्लियर है सभी को? चलिए जी, तो 2020 में जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, देखो मैंने अभी आपको बताया था कि राजीव गांधी जो खेल रत्न पुरस्कार है ये सर्वोच्च पुरस्कार है। ये क्या है? सर्वोच्च सम्मान है खेल जगत का, ये खेल जगत का सर्वोच्च सम्मान है साथियों। तो 2020 के जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है उनके विजेताओं की भी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे। कैट लवर जी बहुत बहुत स्वागत है, राम मिस्टर प्रदीप आपका भी बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सेशन से जुड़ने के लिए। चलिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की बात करें तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 में रोहित शर्मा को दिया गया, जो किस खेल से जुड़े हुए? क्रिकेटर से जुड़े हुए। मरियप्पन थंगावेलू पैरा एथलीट है जिनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। साथियों ये जो भी मैं बता रहा हूं ये आप नोट करते जाइएगा या ध्यान से देखते जाइएगा, क्योंकि सेकंड पार्ट में जब हम खेल जगत से जुड़े हुए क्वेश्चंस पर डिस्कस करेंगे तो इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन आप लोगों के सामने पुटअप किए जाएंगे। चलिए चलिए तो रोहित शर्मा को क्रिकेट जगत में यह पुरस्कार मिला। मरियप्पन थंगावेलू को पैरा एथलीट कैटेगरी में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मनिका बन्ना को टेबल टेनिस कैटेगरी में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया साथियों। और विनेश फोगाट को रेसलिंग में, कुश्ती में जो है वो इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा रानी रामपाल को हॉकी में जो है वो इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। रानी रामपाल को टोक्यो ओलंपिक में भी भारतीय, भारतीय महिला खिलाड़ी का जो कप्तान है वो उन्हें नियुक्त किया गया है। तो रानी रामपाल को हॉकी में, विनेश फोगाट को कुश्ती में, मनिका बन्ना को टेबल टेनिस में, मरियप्पन थंगावेलू को पैरा एथलीट में और रोहित शर्मा को क्रिकेट जगत में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्लियर है सभी को? चलिए जी, अगली कैटेगरी जो पुरस्कारों की हमने बात की थी वो थी द्रोणाचार्य पुरस्कार। जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है साथियों, उनके बारे में मैंने आपको बताया था कि द्रोणाचार्य पुरस्कार है वो दो कैटेगरी में मिलते हैं। एक कैटेगरी जो है वो लाइफ टाइम अचीवमेंट की है, यानी ऐसे खिलाड़ी, ऐसे कोच सॉरी, जिन्होंने खेल जगत में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया और वो रिटायर्ड हो गए, और दूसरी है रेगुलर कैटेगरी जिसमें उन्हें यह पुरस्कार दिया जाता है। तो लाइफ टाइम अचीवमेंट की कैटेगरी में जो पुरस्कार मिले वो श्री धर्मेंद्र तिवारी को तीरंदाजी में, पुरुषोत्तम राय को व्यायाम, व्यायाम में, श्री शिव सिंह को मुक्केबाजी में, रोमेश पठानिया को हॉकी में, श्री कृष्ण कुमार हुड्डा को कबड्डी में, श्री विजय भालचंद्र मुनीश्वर को पावर लिफ्टिंग में। इसके अलावा नरेश कुमार को टेनिस में, ओम प्रकाश दहिया को कुश्ती में यह पुरस्कार दिया गया। और नियमित कैटेगरी में पुरस्कार जो मिला वो मिला श्री जूड फ्लेक्स को हॉकी में, योगेश मालवीय को मलखंब में, जसपाल राणा को शूटिंग में, कुलदीप सिंह हांडू को वुशु में और गौरव खन्ना को पैरा बैडमिंटन में। तो आज के इस सेशन के पहले पार्ट में साथियों हमने चार भारत में दिए जाने वाले महत्वपूर्ण राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की हमने बात की, जिसमें हमने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो सर्वोच्च सम्मान है खेल जगत का उसकी बात की। इसके अलावा अर्जुन पुरस्कार की बात की हमने, हमने मेजर ध्यानचंद पुरस्कार की बात की और द्रोणाचार्य पुरस्कार की जो है वो हमने बात की। अब इन्हीं पुरस्कारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी अगले पार्ट में हम इस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सभी साथी आज के करंट जो अ, सेशन है उसकी महत्वपूर्ण एमसीक्यूज का जवाब देने के लिए तैयार है तो एक बार जो है एक बार जो है वो थम्स अप कर दीजिएगा कि आप तैयार हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी का जवाब देने के लिए। हाँ बिल्कुल मिस्टर प्रदीप जी दोस्तों लाइक कर दो, हाँ लाइक कर दो, शेयर कर दो ताकि आप लोग भी इस एमसीक्यूज का हिस्सा बन सके और आपके साथ ही भी राष्ट्रीय खेल रत्न पुरस्कारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी का हिस्सा बन सके। तो पहले सेशन में हमने थ्योरेटिकल पार्ट पे डिस्कशन किया है राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों का। अगले सेशन के पार्ट में हम इसकी प्रश्नोत्तरी पर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। चलिए तैयार हो सभी साथी? तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए स्क्रीन पर नजर आ रहा है, आपको इसका जवाब दीजिएगा कि हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कार यानी 2020 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीतने वाले पैरा एथलीट का नाम बताइए। पहला ऑप्शन है सुश्री रानी, दूसरा पुरुषोत्तम राय, तीसरा है श्री मरियप्पन टी और चौथा है सुश्री दुती चंद। अभी नाम थोड़ी देर पहले ही बताए थे, मैंने कहा भी था कि नाम ध्यान से देख लेना, आगे क्वेश्चन इन्हीं से संबंधित आएंगे। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 में पैरा एथलीट का नाम बताइए जिसको यह पुरस्कार मिला। जवाब आने शुरू हो चुके हैं। बिल्कुल गुड्डा बावनी स्टेडियम से आपका स्वागत है। सी जवाब दिया है टीनू आनंद सी, राजेंद्र जी सी, विक्रम जी का जवाब है टी, श्री मरियप्पन टी, अच्छा सोनू चौधरी सी। चलिए बहुत बहुत बधाई हो सभी को जिनके जवाब सही है। गुड्डा बावनी स्टेडियम, ये गुड्डा गोड जी जो यही है क्या? चलिए मिस्टर प्रदीप का जवाब है सी।
रतन डूडी का जवाब है सी। बहुत बहुत बधाई सभी को। चलिए आंसर पे डिस्कस कर लेते हैं साथियों। तो आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया 2020 में श्री मरियप्पन टी को। मरियप्पन थंगावेलू को जो है वो पैरा एथलीट कैटेगरी में इस पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया था। पैरा एथलीट कैटेगरी में यह पुरस्कार जो है वो इन्हें दिया गया था उनतीस जून 2020 को। इनाम स्वरूप इनामी राशि इन खेलों में कितनी मिलती है? 25 लाख रुपए की इनामी राशि मिलती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? सी। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा साथियों। दूसरा क्वेश्चन, 2020 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में किस भारतीय क्रिकेटर ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीता? इसका जवाब तो दे ही दोगे, रोहित शर्मा, सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका जवाब तो सभी दे दोगे। भारतीय क्रिकेटर जिसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया साथियों, जवाब दीजिएगा जल्दी से। जवाब आना शुरू हो गया है। Ratan Dudi A, mister Pradeep A, Guda Bawani A, बहुत बहुत बधाई सभी को। Khushi Mehta A, mister Pradeep A, Sonu Chaudhary A. चलिए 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 आंसर पे डिस्कस कर लेते हैं। तो हाल ही में 2020 में जो रा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार साथियों दिए गए वो मिला रोहित शर्मा को। क्रिकेटर रोहित शर्मा को जो है वो राष्ट्रीय खेल रत्न पुरस्कार में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से जो है वो 2020 में सम्मानित किया गया था। आपको बताया था कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में खिलाड़ियों का चार साल का जो प्रदर्शन है, लगातार चार साल का उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, उस परफॉर्मेंस के बेसिस पर जो है वो यह पुरस्कार दिया जाता है। तो क्रिकेटर रोहित शर्मा को भी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था और इनाम स्वरूप 25 लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो इन्हें दी गई थी। क्लियर है सभी को? तो दूसरे क्वेश्चन का, आज के सेशन के दूसरे क्वेश्चन का आंसर होगा ए। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा भाई। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए चयन समिति के अध्यक्ष का नाम बताइए। खेल मंत्रालय ने जो चयन समिति बनाई उस चयन समिति का नाम बताइए, किसकी अध्यक्षता में वो चयन समिति बनी? भारत के पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग की अध्यक्षता में बनी थी या सेवानिवृत्त सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मुकुंद, मुकुंदकम शर्मा की अध्यक्षता में, बॉक्सर वेंकटेशन देवराजन की अध्यक्षता में या पूर्व टेबल टेनिस खिलाड़ी मोनालिसा बरुआ मेहता की अध्यक्षता में? चलिए जवाब दीजिए। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए चयन समिति के अध्यक्ष कौन थे, किसकी अध्यक्षता में गठित समिति की सिफारिशों के आधार पर 2020 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए गए थे? साथियों जवाब दीजिएगा। गुड्डा बावनी ए जवाब दिया, मिस्टर प्रदीप ने ए जवाब दिया है। बाकी साथी जो भी है जवाब जरूर दे भाई, गलत हो गया तो कोई दिक्कत नहीं होगी। दिनेश लबाना जी ए जवाब, दिनेश जी बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो को लाइक जो है वो नहीं किया तो लाइक जरूर कर दे आप भी, और अपने साथियों के साथ भी सेशन को जरूर शेयर कीजिएगा भाई। चलिए चलिए, बहुत बहुत बधाई जिन्होंने जवाब दिया उन सभी को। लेकिन आप लोगों के जवाब जो है वो साथियों क्या हो गए हैं, गलत हो गए। कुशी मेहता जी गलत हो गए आपका जवाब भी। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के लिए चयन समिति जिसकी अध्यक्षता में गठित की गई थी वो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मुकुंदकम शर्मा की अध्यक्षता में गठित समिति की सिफारिशों के आधार पर 2020 के यह पुरस्कार जो है वो साथियों दिए गए। देखो खेल मंत्रालय को कैसे पता चलेगा कि भाई कौन सर्वश्रेष्ठ है इतने सारे खेलों में, किसको मिलना चाहिए? तो अलग-अलग लोगों के जो नाम आते हैं, मैंने कहा कि जैसे 2021 के लिए 28 जून लास्ट डेट है, 28 जून 2021 तक आवेदन कर सकते हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के लिए अलग-अलग कैटेगरी में। जो भी नाम आएंगे उन नामों पर समीक्षा करने के लिए खेल मंत्रालय कमेटी बनाएगी और जो कमेटी बनेगी उसमें स्पोर्ट्स पर्सनालिटी के जो, जो भी लोग होंगे वो जुड़े हुए होंगे और वो उनके प्रदर्शन के आधार पर जो है वो सिफारिश करेंगे खेल मंत्रालय से कि भाई इनको यह पुरस्कार अलग-अलग कैटेगरी में दिया जाना चाहिए। तो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए चयन समिति के अध्यक्ष सेवानिवृत्त सुप्रीम कोर्ट के न्यायमूर्ति मुकुंदकम शर्मा की अध्यक्षता में यह कमेटी जो है वो साथियों बनी थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा बी, सही जवाब होगा। क्लियर है सभी को? चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा सभी। ये तो आप सभी दे दोगे, मुझे पूरा भरोसा आप लोगों पर कि आप मेरी उम्मीदों पर खरा उतरोगे कि भारत में हर साल किस प्रसिद्ध खिलाड़ी का जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। कोई बात नहीं अंशिका जी, गलत हो गया तो अगला आपका जवाब बिल्कुल सही होगा, मुझे आप पर पूरा भरोसा है। भारत में हर साल किस प्रसिद्ध खिलाड़ी के जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? पहला ऑप्शन है मेजर ध्यानचंद, दूसरा पीटी उषा, तीसरा सचिन तेंदुलकर, चौथा इनमें से कोई नहीं। चलिए जी, सोनू गोस्वामी जी आ गए हैं, स्वागत है आपका। ए जवाब है। Khushi Mehta A, Tinu Anand A, Sonu Chaudhary A, Rajendra ji A, बिल्कुल बिल्कुल। शालिनी सिंह जी ए, बहुत बहुत स्वागत है शालिनी जी आपका भी। गुड्डा बावनी स्टेडियम ए जवाब है, अक्को सेन ए जवाब है, मिस्टर प्रदीप। दोस्तों वीडियो को लाइक बिल्कुल लाइक कर दीजिएगा सभी साथी भाई, प्रदीप जी भी कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूं। चलिए चलिए, चलिए आंसर पे डिस्कस करते हैं। तो मैंने आपको बताया कि भारत में हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद, कौन है? मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है प्रतिवर्ष। और ये कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। सरकार ने साल 2012 में, कब? 2012 में सरकार ने मेजर ध्यानचंद के जन्मदिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाए जाने का फैसला किया था खेल मंत्रालय ने। अभी जो देश के खेल मंत्री हैं, युवा और खेल मामलों के जो मंत्री हैं साथियों, उनका नाम क्या है? किरण रिजिजू। कौन है? किरण रिजिजू जो है वो वर्तमान में देश के युवा और खेल मंत्री हैं। तो खेल मंत्रालय ने, सरकार ने उनतीस अगस्त को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाए जाने की बात कही। ये जन्मदिन मनाया जाता है इस दिन किसका? मेजर ध्यानचंद का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए, सही आंसर होगा कि हर साल भारत में प्रसिद्ध खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की याद में खेल दिवस मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। क्लियर है सभी को? चौथे क्वेश्चन का सही आंसर ए हो जाएगा। हाँ बिल्कुल जी प्रदीप जी, ये भी गलत हो गया क्या? कोई बात नहीं, चलिए बहुत बहुत बधाई जिनका सही हुआ है। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। उस कोच का नाम बताइए जिसने हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में लाइफ टाइम कैटेगरी में द्रोणाचार्य पुरस्कार जीता है। द्रोणाचार्य पुरस्कारों के नाम आपको सभी के बताए थे, मैंने कहा भी था कि नोट कर लेना, आगे क्वेश्चन पूछे जाएंगे इनसे संबंधित। उस कोच का नाम बताइए जिसे राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में 2020 में द्रोणाचार्य पुरस्कार में लाइफ टाइम कैटेगरी में आर्चरी में पुरस्कार दिया गया। मेजर ध्यानचंद विजय सड़क योजना उत्तर प्रदेश, मेजर ध्यानचंद की याद में क्या? सोनू गोस्वामी जी का जवाब है ए, टीनू आनंद का सी जवाब है, शालिनी सिंह जी का बी जवाब है, राजेंद्र जी का सी जवाब है। चलिए बहुत बहुत बधाई सभी को भाई, जवाब सभी दें, जो भी स्टूडेंट है वो जवाब सभी दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी सभी करें। सुरेश चंद जी का बी जवाब है। चलिए आंसर पे डिस्कस करते हैं साथियों। तो आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था जब हम विजेताओं की बात कर रहे थे तो श्री धर्मेंद्र तिवारी जो है उनको आर्चरी में यानी तीरंदाजी में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये कोच रहे हैं, ट्रेनर रहे हैं और इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की कैटेगरी में पुरस्कार दिया गया। मैंने कहा द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो दो कैटेगरी में मिलता है, एक नियमित श्रेणी रेगुलर कैटेगरी और एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की कैटेगरी है, जिसमें रेगुलर कैटेगरी में 10 लाख रुपए की इनामी राशि मिलती है और लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में 15 लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो दी जाती है। तो धर्मेंद्र तिवारी को 2020 में द्रोणाचार्य पुरस्कार की लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में यह पुरस्कार जो है वो दिया गया था। क्लियर है सभी को? बिल्कुल प्रदीप जी आपका जवाब भी सही है, सी जवाब होगा पांचवें क्वेश्चन का। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कि हाल ही में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 में बैडमिंटन में अर्जुन पुरस्कार किसने जीता? बैडमिंटन में अर्जुन पुरस्कार किसने जीता? नाम आपके सामने है श्री सात्विक साईराज रैंकीरेड्डी और दूसरा है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी, तीसरा ऑप्शन है ए व बी दोनों, चौथा ऑप्शन है न तो ए न बी, कोई और है इनके अलावा। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 में बैडमिंटन में अर्जुन पुरस्कार किसने जीता? जवाब दीजिएगा भाई। बैडमिंटन में अर्जुन अवार्ड सात्विक साईराज रंकीडेर, चिराग चंद्रशेखर शेट्टी या ए व बी दोनों या न तो ए न बी। मिस्टर प्रदीप का जवाब है सी, राजेंद्र जी का भी जवाब सी है, सुरेश चंद्र जी का बी है, मिस्टर प्रदीप का सी जवाब है। बिल्कुल बिल्कुल राजेंद्र जी, प्रदीप जी, आप दोनों के ही जवाब जो है वो क्या है, सही है। दोनों को ही, दोनों को ही अर्जुन पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया था, दोनों को ही अर्जुन पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया था 2020 में। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में जो है वो अर्जुन अवार्ड मिला इन्हें। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। सातवें क्वेश्चन का आंसर दीजिए भाई। उस रेसलर का नाम बताइए जिसने हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में अर्जुन पुरस्कार जीता। श्री संदीप, मनीष नरवाल या ए व बी दोनों या न तो ए न बी। रेसलर का नाम बताना है साथियों, उस रेसलर का नाम बताइए जिसे राष्ट्रीय खेल पुरस्कार अर्जुन पुरस्कार मिला 2020 में। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार मिला 2020 में अर्जुन पुरस्कार, उस रेसलर का नाम बताना आपको। जवाब आने शुरू हो गए हैं। अंशिका का जवाब सी है, मिस्टर प्रदीप का जवाब सी है। रतन डूडी जी कह रहे सर आज मैंने क्लास शुरू से नहीं ली, सेशन जैसे ही पूरा हो जाए तो स्टार्टिंग से देख लेना रतन जी, कोई बात नहीं, आप लेट जुड़े, कोई काम हो गया होगा आपको। चलिए चलिए सभी जवाब दीजिए भाई। प्रदीप जी का जवाब आया है। हिमांशु दुबे जी बहुत बहुत स्वागत है, आपका जवाब डी है। बिल्कुल बिल्कुल प्रदीप जी का जवाब ए है। बिल्कुल हिमांशु जी आप जुड़े सेशन से और जुड़ते ही आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। इन दोनों में ही अगर बात करें तो न तो ए सही है न बी सही है, क्योंकि संदीप की अगर बात करें साथियों तो संदीप तो पैरा एथलीट थे। क्या थे? पैरा एथलीट थे। अर्जुन पुरस्कार मिला जरूर है इन्हें, लेकिन ये रेसलर नहीं है, ये पैरा एथलीट है। और मनीष नरवाल की अगर बात करें तो मनीष नरवाल को यह पुरस्कार पैरा शूटिंग की कैटेगरी में मिला था। किस कैटेगरी में मिला था? पैरा शूटिंग की कैटेगरी में। हम बात कर रहे हैं रेसलर की, तो दो रेसलर को यह पुरस्कार अर्जुन अवार्ड मिला था साल 2020 में। पहले रेसलर का नाम है दिव्या काकरान। क्या नाम है? दिव्या काकरान, नोट कर लेना।
दिव्या काकरान को रेसलिंग की कैटेगरी में यह पुरस्कार मिला था। और दूसरे हैं राहुल अवारे। कौन है? राहुल अवारे। राहुल अवारे। तो राहुल अवारे और दिव्या काकरान को 2020 में अर्जुन पुरस्कार से रेसलिंग की कैटेगरी में पुरस्कार जो है वो दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर डी होगा और डी में जो ऑप्शन जो था वो न ए न बी, न तो संदीप थे और न मनीष नरवाल थे। हाँ, दोनों को अर्जुन अवार्ड मिला जरूर था, लेकिन संदीप को पैरा एथलीट में और मनीष नरवाल को पैरा शूटिंग की कैटेगरी में साथियों पुरस्कार दिया गया था अर्जुन अवार्ड। दिव्या काकरान और राहुल अवारे को रेसलिंग की कैटेगरी में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था। उम्मीद है क्लियर है सभी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी। चलिए जी, चलिए बहुत बहुत बधाई सभी को। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए साथियों। श्री एन उषा ने ध्यानचंद पुरस्कार जीता, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार। यह निम्न में से किस खेल से जुड़ी हुई थी? एन उषा, जिन्हें हाल ही में मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया 2020 में, यह किस खेल से जुड़ी हुई थी? एथलीट थी, बॉक्सिंग में, फुटबॉल में या बैडमिंटन में? जवाब दीजिए भाई। और जो भी साथी है वो वीडियो को लाइक शेयर जो है वो जरूर कर दीजिएगा। मैंने कहा था आज 50 का जो है वो टारगेट आपको रखना है, लेकिन आप वो टारगेट अचीव नहीं कर पाए। अब जवाब जरूर दीजिएगा भाई सभी साथी। श्री एन उषा ने मेजर ध्यानचंद पुरस्कार रेगुलर कैटेगरी में मिला था इन्हें। ध्यानचंद पुरस्कार आपको बताए भी थे किनको मिले थे, वो किस खेल से जुड़ी हुई थी। शालिनी जी का जवाब आ गया है A, Sonu Goswami ji A, Devendra Kumar A, Khushi Mehta A, Rajendra ji का जवाब है बी। चलिए आठवें क्वेश्चन की बात करते हैं। मिस्टर प्रदीप, दिवेंद्र ए, खुशी मेहता ए। चलिए बहुत बहुत बधाई हो राजेंद्र जी, आपका जवाब बिल्कुल सही है। श्री एन उषा जो हाल ही में जिन्हें ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया साथियों, वो कौन से खेल से जुड़ी हुई है? बॉक्सिंग से। कौन से खेल से जुड़ी हुई है? बॉक्सिंग से। और उन्हें मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया था। क्लियर है सभी को? तो आठवें क्वेश्चन का सही आंसर साथियों क्या होगा? बी सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ये क्वेश्चन सभी का जवाब सही होगा मुझे उम्मीद है। खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 सितंबर, 29 अगस्त, 8 मार्च, 28 जून। इस क्वेश्चन का सही साथी जवाब सही दे पाएंगे, मुझे पूरा भरोसा है आप लोगों की काबिलियत पर कि प्रतिवर्ष देश में खेल दिवस मनाया जाता है 29 सितंबर, 29 अगस्त, 8 मार्च, 28 जून। जवाब दीजिए भाई सभी साथी जो भी लाइव है, जो भी साथी लाइव है वो जवाब जरूर दीजिएगा भाई सभी साथी।
बिल्कुल बिल्कुल आपके जवाब आने शुरू हो गए। खुशी मेहता उनतीस अगस्त, Sonu Chaudhary B, Rajendra ji B, Suresh Chand B, Vijay Raj B, Khushi Mehta ने जवाब उनतीस का, हिमांशु दुबे उनतीस सितंबर। हिमांशु जी लेट जुड़े आप सेशन में। Anshika B, Ratan Dudi B, Pradeep B, Abhishek B, बिल्कुल लगभग सभी साथियों के जवाब सही हैं। हिमांशु जी आप सेशन में लेट जुड़े थे शायद, इसलिए आपका जवाब गलत हो गया। खेल दिवस प्रतिवर्ष अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाए जाने की घोषणा सरकार की तरफ से की गई उनतीस अगस्त को। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। कब से? साल 2012 से। साल 2012 से सरकार ने मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। तो 2012 से लगातार मेजर ध्यानचंद का जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। सभी साथियों के सही जवाब है भाई। बी क्वेश्चन सही आंसर हो जाएगा बी नौवे क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए साथियों, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? इसका जवाब भी दे दोगे, स्टार्टिंग में बताया था। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ चौवन, दो हज़ार दो, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ पिचासी। जवाब दीजिए भाई, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? फास्ट फास्ट जल्दी दीजिए भाई। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, बिल्कुल जवाब आने शुरू हो गए। हिमांशु दुबे दो हज़ार दो, टीनू आनंद सी, खुशी मेहता उन्नीस सौ बानवे, राजेंद्र जी का जवाब है सी, विजय राज जी का जवाब है सी, खुशी मेहता बानवे, विजय राज सी। चलिए बहुत बहुत बधाई भाई, बहुत बहुत बधाई। विक्रम नीमका थाना उन्नीस सौ बानवे, बिल्कुल। सोनू गोस्वामी जी बानवे। चलिए साथियों सभी के जवाब बिल्कुल सही है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मैंने बताया था कि भारत में दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। कौन सा है? सर्वोच्च सम्मान है, सबसे बड़ा पुरस्कार है। चार साल के खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर यह पुरस्कार प्रति वर्ष उनतीस अगस्त को दिया जाता है। इस पुरस्कार में पहले इनाम स्वरूप साढ़े सात लाख रुपए की इनामी राशि मिलती थी, लेकिन साल दो हज़ार बीस में सरकार ने इसमें इनाम स्वरूप राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया? पच्चीस लाख रुपए। पच्चीस लाख रुपए अब इसमें इनाम स्वरूप जो है वो दिए जाते हैं। तो साथियों राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो खेलों में दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है, उसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। क्लियर है सभी को? चलिए जी, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सी।
अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए भाई, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ इकसठ, दो हज़ार दो, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ पिचासी। अर्जुन पुरस्कार, हाँ विक्रम जी, अब पच्चीस लाख रुपए की इनामी राशि कर दी है सरकार ने, दुगुने से भी ज्यादा कर दिया है। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुई साथियों? जवाब दीजिएगा सभी साथी जो भी लाइव हैं वो जवाब जरूर दें कि अर्जुन पुरस्कार कब शुरू किया गया था। सभी साथी जवाब दे भाई, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? चलिए, सोनू गोस्वामी जी उन्नीस सौ इकसठ, टीनू आनंद ने ए जवाब दिया है, अनिष्का उन्नीस सौ बानवे, खुशी मेहता उन्नीस सौ इकसठ, शालिनी ए जवाब दिया है, मिस्टर प्रदीप ने ए जवाब दिया है, खुशी मेहता ने ए जवाब दिया है। बिल्कुल बिल्कुल जी, सभी साथियों के, लगभग सभी साथियों के जवाब बिल्कुल सही है साथियों। उन्नीस सौ इकसठ, ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर होगा अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ में शुरू हुआ था साथियों। खेल रत्न पुरस्कारों में सबसे पुराना पुरस्कार, खेल रत्न पुरस्कारों में या राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में सबसे पुराना पुरस्कार या वह पुरस्कार जो सबसे पहले शुरू हुआ था, नोट कर लेना साथियों, सभी साथी नोट कर ले कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में सबसे पहले जिस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी या सबसे पुराना जो पुरस्कार है, कॉपी पेन लेकर नोट कर लो, उन्नीस सौ इकसठ अर्जुन पुरस्कार सबसे पुराना पुरस्कार है। बिल्कुल जी, सभी के जवाब सही है। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, तो ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ए सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी साथी, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में कितनी इनामी राशि दी जाती है? थोड़ी देर पहले ही बताया था, पंद्रह लाख, पांच लाख, पच्चीस लाख, बीस लाख। चलिए जवाब दीजिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में इनाम स्वरूप दी जाने वाली राशि कितनी है? पंद्रह लाख, पांच लाख, इक्कीस, पच्चीस लाख, बीस लाख। जवाब दीजिए भाई। सोनू गोस्वामी जी का जवाब आ गया है पच्चीस, विजय राज जी का जवाब है बी, प्रदीप जी कह रहे हैं लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी साथी। टीनू आनंद पच्चीस, राजेंद्र जी का जवाब है सी, सोनू चौधरी सी, खुशी मेहता पच्चीस लाख। बिल्कुल साथियों, सभी जो साथी स्टार्टिंग से सेशन में जुड़े हुए हैं उन सभी साथियों के लगभग सभी जवाब जो है वो सही है। रोशन यादव जी पच्चीस लाख, बिल्कुल सभी साथियों के जवाब बिल्कुल सही है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो भारतीय खेलों में दिया जाने वाला सबसे प्रमुख या सर्वोच्च सम्मान है, जो उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ था साथियों, और इस पुरस्कार में इनाम स्वरूप पहले साढ़े सात लाख रुपए की इनामी राशि मिलती थी, लेकिन साल दो हज़ार बीस में इसमें इनामी राशि को सरकार ने बढ़ाकर कितना कर दिया? पच्चीस लाख रुपए कर दिया। कितना कर दिया? पच्चीस लाख रुपए इनामी राशि कर दी सरकार ने। तो अब इसमें इनाम स्वरूप पच्चीस लाख इनामी राशि दी जाती है।
बिल्कुल 25 लाख, सी आंसर सही हो जाएगा। रोहित जी बहुत बहुत स्वागत है session से। अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो session का टाइमिंग 3 बजे है, रोज शाम को 3 बजे general awareness के session से जरूर जुड़िएगा। अगला क्वेश्चन साथियों स्क्रीन पर आ चुका है कि श्री काले का काले सारिका सुधाकर, जिन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था खेल पुरस्कारों में, ये किस खेल से जुड़ी हुई है? रोइंग से, टेनिस से, खो खो से या पैरा एथलीट से? जवाब दीजिएगा। आज तो राजस्थान में मौसम भी काफी काफी समय से सुहाना हुआ है, बारिश जो है वो शुरू हो चुकी है। चलिए चलिए विजय राज जी बिल्कुल सही जवाब है आपका। जैसे ही बारिश शुरू हुई साथी भी बढ़ने लगे इस session में, तो शेयर कर दीजिएगा भाई वीडियो को। रोशन यादव सी, रोशन यादव जी कह रहे खो खो से है। अंशिका जी का जवाब सी है। यूपी में भी हो गई क्या रोशन जी? चलिए बहुत बहुत बधाई। राजस्थान में तो वैसे ही बहुत टेम्परेचर बढ़ा हुआ था, आप यूपी से हैं। चलिए विक्रम जी कह रहे हैं पैरा एथलीट थी। श्री काले सुधाकर जिनको राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिया गया, अर्जुन पुरस्कार साथियों, वो किस खेल से जुड़ी हुई थी? खो खो से जुड़ी हुई थी। किस खेल से? खो खो से। कितने साथियों ने खो खो खेला एक बार थम्सअप करके बताइए। खो खो खेला हुआ है क्या? जो भी साथी आजकल तो इतना नहीं जानते होंगे खो खो को, जिस साथियों ने खो खो खेला है एक बार थम्सअप कर दीजिएगा भाई। मैंने तो बचपन में बहुत खेला है खो खो, आप लोगों ने खेला या नहीं खेला है थम्सअप कीजिएगा जिन्होंने खो खो खेला। गोलू जी बहुत बहुत स्वागत है भाई आपका भी आज के session से जुड़ने के लिए। जयपुर में नहीं हुई बारिश, हो जाएगी, जयपुर में भी हो जाएगी। चलिए चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। विक्रम जी गलत हो गया। खुशी जी आपने खेला है खो खो, बहुत अच्छी बात है। चलिए चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए भाई। रेगुलर कैटेगरी में द्रोणाचार्य पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार किस खेल से संबंधित कोच कुलदीप कुमार हांडू को दिया गया था? रेगुलर कैटेगरी में दो कैटेगरी बताई थी, जिसमें बताया था कि दो कैटेगरी में पुरस्कार जो है वो दिया जाता है, एक रेगुलर कैटेगरी और एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की कैटेगरी है। तो रेगुलर कैटेगरी में द्रोणाचार्य पुरस्कार कोच कुलदीप हांडू को किस कैटेगरी में दिया गया, जवाब दीजिए। धौलपुर में भी हो गए, देखो कितनी जगह के लोग जो है वो जुड़े हुए हैं। धौलपुर से भी लोग जुड़े हुए हैं, यूपी से, से भी लोग जुड़े हैं। देखो सारे तरह के क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं भाई इसमें। चलिए जवाब दीजिएगा। राजेंद्र जी का जवाब जो है वो सी है।
शालिनी जी का जवाब ए है, Roshan Yadav B, Sonu Goswami ji C, Vikram नीम का थाना वुसु। बिल्कुल विक्रम जी आपका जवाब बिल्कुल सही है, विक्रम जी आपका जवाब सही है, राजेंद्र जी आपका जवाब भी सही है। जिस खेल से जुड़ी हुई है वो कौन सा खेल है साथियों? वुसु। वुसु खेल से जुड़े हुए कोच कुलदीप हांडू, जिनको द्रोणाचार्य पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया रेगुलर कैटेगरी में 2020 में। क्लियर है सभी को? चलिए चलिए तो चौदहवें क्वेश्चन का सही आंसर साथियों सी सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, युवा एवं खेल मंत्री कौन है? युवा और खेल मंत्री कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौड़, किरण रिजिजू, अमित शाह, अनुराग ठाकुर। थोड़ी देर पहले ही जवाब दिया था इसका। देश में युवा एवं खेल मंत्री कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौड़, किरण रिजिजू, अमित शाह, अनुराग ठाकुर। जवाब आने शुरू हो गए। प्रदीप जी का जवाब सी है, Sonu Chaudhary B, Rajendra Kumar B, Tinu Anand B, Roshan Yadav B, Khushi Mehta, Kiren Rijiju, Suresh Chand B, Roshan Yadav, Kiren Rijiju, Rohit Kumar B, Shalini, Kiren Rijiju जो अरुणाचल प्रदेश से हैं। बिल्कुल बिल्कुल शालिनी जी लोकसभा सदस्य है किरण रिजिजू। किरण रिजिजू कौन से सदन के सदस्य हैं? लोकसभा, लोकसभा सदस्य है किरण रिजिजू, जो वर्तमान में युवा और खेल मामलों के मंत्री हैं और लोकसभा सदस्य हैं। पिछले सदन में, पिछला जो कार्यकाल था, टर्म था सरकार का साथियों, उसमें गृह राज्य मंत्री थे किरण रिजिजू। कौन थे? गृह राज्य मंत्री थे। और इस बार इनको युवा और खेल मामलों का मंत्रालय दिया गया है। पिछले टर्म में राज्यवर्धन सिंह राठौड़ जो है वो देश के युवा और खेल मंत्री थे। पहली बार किसी खिलाड़ी को खेल मंत्री बनाया गया था राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को, लेकिन ये पिछले टर्म में थे। इस बार के टर्म में युवा और खेल मामलों का मंत्री जो दिए बनाया गया है वो किसे बनाया गया साथियों? किरण रिजिजू को, जो लोकसभा सदस्य है अरुणाचल प्रदेश से। कहां से? अरुणाचल प्रदेश से जो है वो लोकसभा सदस्य हैं। तो आज के इस लाइव session में साथियों हमने अपने पुरस्कारों की अगली कैटेगरी पे बात की और पुरस्कारों की अगली कैटेगरी में आप लोगों के लिए मैंने जो है वो राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों से संबंधित पार्ट पे जो है वो डिस्कशन किया। अगर आज का ये session आपको पसंद आया तो इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा। रोज शाम को जो स्टूडेंट पहली बार जुड़े उनको बता दूं कि रोज शाम को अपना session 3 बजे होता है, जिसमें general awareness से रिलेटेड पार्ट पे डिस्कशन कर रहे हैं।
अभी इसमें अवार्ड की जो है वो सीरीज चल रही है और इस अवार्ड की सीरीज में हमने कई पुरस्कारों पर बात की है। थ्योरेटिकल प्लस एमसीक्यूज दोनों तरह के क्वेश्चन हम इसमें लेते हैं, यानी एमसीक्यूज पर भी डिस्कशन जो है वो किया जाता है और इसके अलावा थ्योरेटिकल पार्ट पर भी डिस्कशन किया जाता है। अगर आप सभी साथी मुझसे करंट अफेयर भी पढ़ना चाहते हैं साथियों, तो इसके लिए रात आठ बजे, रोज शाम को आठ बजे करंट अफेयर की लाइव क्लास होती है। Unacademy का ही यूट्यूब चैनल है बैंक लेडर, कौन सा? बैंक लेडर। उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। रात आठ बजे करंट अफेयर की लाइव क्लास होती है। अगर आप Unacademy पर किसी भी क्लास को फ्री में या सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मेरा कोड भास्कर जीरो नाइन जो है वो रेफरल कोड यूज करें और सभी क्लासों को आप फ्री में इसमें देख सकते हैं। और सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो सब्सक्रिप्शन में भी आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। चलिए साथियों, सभी साथी जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथियों का। मिलते हैं कल शाम को तीन बजे general awareness के एक नए सेशन के साथ। स्पोर्ट्स कैटेगरी के बाद अगले पुरस्कारों की कैटेगरी कौन सी होगी, तो पुरस्कारों की ही अगली श्रेणी में कल बात करेंगे एक नए पुरस्कार की श्रेणी में। रात को आठ बजे सभी साथी करंट अफेयर की लाइव क्लास से जुड़ना न भूलें। तब तक के लिए सभी साथी खुश रहे। धन्यवाद सभी का आज के सेशन से जुड़ने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।